मैंने कुछ अर्से पहले फ्रीलांसिंग से रिलेटेड टिकटॉक पर वीडियोस वगैरह अपलोड करनी शुरू की और उन पर ऑडियंस का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया। लेकिन making content around TikTok was not a very big thing for me, क्योंकि इंटरनेट पर ऑलरेडी बहुत सारे लोग बैठे हैं जैसे कि Hisham Sarwar, H B A services, जो कि बहुत अच्छी फ्रीलांसिंग सिखा रहे हैं। बेसिकली मैंने भी अपनी फ्रीलांसिंग की जर्नी उन्हीं की वीडियोस देख के स्टार्ट की थी until this happened to me. मैं एक दिन अपने एक दोस्त के साथ चाय पीने के लिए गया और वहाँ पे मुझे एक लड़का मिला। उस लड़के ने मुझे बताया कि उसने मेरी एक शॉर्ट वीडियो देखी है जिससे उसे फ्रीलांसिंग के बारे में पता चला। उसके बाद उसने कोई यूट्यूब और इधर उधर किसी कोर्स से स्किल वगैरह सीखी and he started doing freelancing and now he is earning two thousand dollar a month, मतलब चार लाख रुपया in a month and he was only eighteen year old. मेरी एक शॉर्ट वीडियो ने एक बच्चे और उसकी पूरी फैमिली की ज़िंदगी बदल दी। So I thought why should not make a complete course around freelancing और उसके ज़रिए पता नहीं कितने लोगों की ज़िंदगियाँ बदल सकती हैं। So here we are. अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो my name is Irfan Ahmed, I am law school fifth year student in LUMS और मोस्टली मेरे चैनल पर लम्स से रिलेटेड व्लॉग्स वगैरह ही पड़े हुए हैं। और इसके अलावा I am level two seller on Fiverr and top rated seller on Upwork, जिसका मतलब ये है कि I can at least guide you to kick start your freelancing journey. So इस कोर्स के अंदर बेसिकली होने वाला ये है कि आ, मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ ही एक अकाउंट बनाऊंगा, उस अकाउंट को प्रॉपरली ऑप्टिमाइज़ करूँगा ड्यूरिंग the course and जब तक पहला ऑर्डर लैंड नहीं होता है तब तक हम लोग मिल के इस अकाउंट को चलाएंगे। So if you are seeing this video और आप लोग भी मुझे फॉलो करेंगे जिस तरह मैं अकाउंट बना रहा हूँ, जैसे मैं आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ, ऑप्टिमाइज़ कर, करना सिखा रहा हूँ आपको अकाउंट, अगर आप लोग उस पूरी चीज़ को फॉलो करते हो तो इंशाल्लाह we all will be able to land our first order on our accounts. So this is day zero of start freelancing today और इस वीडियो को बनाने का मकसद ही ये है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को चाहिए होंगी ड्यूरिंग this course और किस तरह आप लोग अपनी फ्रीलांसिंग जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। सो, आप लोगों को इस कोर्स को स्टार्ट करने के लिए सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए। नंबर वन, लैपटॉप और desktop, number two, good internet connection and number three, skill. अब अगर आप लोग मेरी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन भी होगा और आपके पास एक डिवाइस भी होगी जिस पे आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। But the question is, do you have skills to sell on internet? और स्किल्स का भी मैंने जुगाड़ निकाल के रखा हुआ है कि if you are a student तो आपको राइटिंग तो आती ही होगी, बट अदर देन that अगर आपको राइटिंग भी नहीं सही तरह आती है, आपको जस्ट बेसिक कंप्यूटर स्किल्स आती हैं तो भी हम लोग काम कर सकते हैं। और उसके लिए I have chosen social media management. हम लोग इस कोर्स के अंदर सोशल मीडिया मैनेजमेंट के ऊपर ही गिग्स वगैरह बनाएंगे, उसी के ऊपर हम लोग जो है ना फ्रीलांसिंग करने की कोशिश करेंगी, क्योंकि सोशल मीडिया मैनेजमेंट एक ऐसी स्किल है कि वो कोई भी बंदा सीख सकता है। Social media management is basically you are uploading content for your client. तो और फाइवर के ऊपर या फिर किसी भी फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे हमारा मकसद यही है कि हम एक ऐसा क्लाइंट ढूंढें जिसके लिए हम लोग अपलोडिंग करें और हम उसे पैसे लें। अगर आप लोगों ने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो यू मस्ट ऑलरेडी नो कि फ्रीलांसिंग है क्या है। लेकिन फ्रीलांसिंग के कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके ऊपर आप काम करते हो और उनके ज़रिए आपको क्लाइंट्स मिलते हैं, जिनमें सबसे मशहूर फाइवर, अपवर्क, फ्रीलांसर्स डॉट कॉम और इस तरह के और बहुत सारे हैं। लेकिन we will going to start it from Fiverr because Fiverr एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्लाइंट बहुत कम पे कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पे ये एक स्टार्टर के लिए बहुत अच्छा पैकेज होता है। यहाँ पे आपने बस एक अच्छा अकाउंट बनाना होता है और क्लाइंट खुद चल के आपके पास आते हैं अपना काम लेकर। सो, इसके लिए आपको अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स चाहिए और अगर आपके पास स्किल है तो you can sell that there और इजीली आप अपना फर्स्ट ऑर्डर लैंड कर सकते हो। सो, अगर आप एक ऐसे बंदे हो जो कि इस कोर्स को कंप्लीट होने के बाद इस वीडियो को देख रहे हो तो you will have an idea कि हम लोगों ने ये कोर्स कितने दिनों में कंप्लीट किया है और हमने पहला ऑर्डर कितने दिनों में लैंड किया है। बट अगर आप लोग साथ साथ चल रहे हो तो I would recommend to subscribe the channel and turn on the bell notification, ताकि जिस दिन भी आप लोगों को वो नोटिफिकेशन नज़र आए कि नई वीडियो आ गई है, उसी टाइम आप लोग वीडियो देख के और जो जो मैंने उस वीडियो के अंदर काम किया होगा वो आप अपने अकाउंट के साथ करें और उसको मज़ीद ऑप्टिमाइज़ करें। So that's it for today I guess. I will see you in the next one. <laughs>